इस वीडियो में डिटील में डिसकस करेंगे बॉर्डन ट्यूब साहत में इसका दिखेंगे construction, working and advantages, disadvantages of the borden tube अब बॉर्डन ट्यूब क्या होती है? बॉर्डन ट्यूब एक तरह अपका transducer होता है जिसमें हम pressure की measurement लेते हैं pressure की measurement लेने के लिए क्या करते हैं? और यह हमें कुछ output reading शो करता है तो जिसकी मदद से हम pressure पता लगा सकते हैं कि कितना pressure आपका जो system है वो provide करा रहा है with the help of borden tube तो एक तरह का transducer ही होता है आपका borden tube अब मैं इसके construction के बात करूँ तो construction जो होता है borden tube का खाफी simple होता है इसके अंदर एक C-type की tube provide की जाती है C-type की tube जो की hollow होती है hollow की मदद से क्या होता है कि आप इसके नीचे से pressure provide कराते हैं जिसकी बिद्द से expand होती है तो इसके दो end होते है एक होता है open end और कह सकते हैं हम जो की socket में fix किया जाता है means आपका कोई pipe है अगर आपको उसके अंदर से प्रेश आपके कोई liquid जा रहा है कुछ भी जा रहा है आपकी air जारी तो आपको उसको pressure measure करना है तो pressure measure करना है आपको उसको cut करके एक bottom tube जो होती है वो insert की जाती है मैंने आपको example दिया है किसी pipe के अंदर एक socket के अंदर आपकी bottom tube fix करी गई है तो socket क्या होता है socket क्या करते है जो इसके bottom tube का open end है उसको उसमें fix रहा जाता है और यह किसका free end होता है जो कि free to move होता है अब क्या होता है कि जब आप इसके अंतर pressure provide कराते है तो यह क्या होता है यह move होता है अब जो इसका मुवमेंट है वो साथ में इसके गियर और पिरियन अर्यमेंट के साथ इसके पास साथ एक पंटल लगा हुगा होता है अब मैं आपको एक और चीज बताओं जो आपकी बॉर्डन ट्यूब है यह बनी होती है आपकी स्टेनलेस स्टील से और जो इसका एंगल होता है यह जो चीज चीज चैप का एंगल होते है 25 दिजिसके मदश से एकल मिल जाता है 25 दिप जिसके मदश से इसके पास नर्य घमेंट होते हैं जैसे ये जैसे अब करता है कि ये मुव होगा ये विल तो यह हुआ ये जो इसका होता है था जाता है तो जैसे ये उपर के तरफ जाएगा तो आपका पॉइंटर भी तो निए तुप करना स्टार्ट कर देगा तो simple होता है इसका construction और working अब दीखते हैं इसके advantages लोते हैं इसके modern tube के वो काफी advantages होते हैं for example इस modern pressure goals give accurate result अब के होता है जो प्रेट में प्रेश की रेडिंग होती है वो हमें accurate चाहिए होती है तो जहां पर भी आपको accurate reading चाहिए होती है उसमें हम prefer करते हैं modern tube को क्योंकि exact reading provide कराती है इसमें कोई error नहीं होता, negligible amount of error तो हर device देती है but other के comparison में modern tube आपका जो होती है वो accurate result provide कराती है simple in construction जैसा कि मैंने आपको बताया, बहुत simple construction होता है बस एक Z-type के stainless steel के साथ गियर प्रियन arrangement करके साथ एक आपका pointer connect किया जाता है they can be modified to given electrical output अब के होता है जब मैंने आपको sensors और transition में difference बताया था तो types of transducer भी हमने discuss करे थे तो मैंने उसमें आपको primary और secondary transducer में example दिया था तो हम इसको electrical output में भी change करा सकते है with the help of LVDT तो modern tube क्या करती है इसको modify कर सकते है electrical output लेने के लिए भी accuracy at high pressure available for various range और यह आपकी जो various range के लिए available होती है आपकी modern tube अब इसके disadvantages के बात करें it response slowly to change in pressure is slow अगर आप बहुत कम प्रेशर इसके नदर apply करना चाहते हैं उसके measurement लेना चाहते हैं तो आपको output है वो vary कर सकता है तो इसका यह disadvantage होता है it sensitive to vibration आपके होता है कि किसी भी आपके किसी भी आपके लिए इसका जो अगर यह अपकी reading कप सो होगी यह reading जब भी शो करेगी जब आपके जो free end है वो move करेगा move किसके तो करेगा with the help of pressure जो आप यहां अप्लाइ करेंगे तो अगर pressure काफी low है यह and अगर movie नहीं करेगा तो आपका pointary reading शो नहीं करेगा तो वही है not suitable for the low pressure applications तो यह था इसका simple construction working advantages disadvantages of burden tube अगर आपको वीडियो चे लगे हो तो हमारी इस वीडियो को like करें हमारी चैनल को subscribe करें और अभी तक अगर आपने Instagram पर follow नहीं कर रहा है तो हमें Instagram पर follow करें उसका फाइदा यह होगा कि आप हमारी latest वीडियो के साथ update रह सकेंगे और साथ ही आपका अगर कोई भी electrical engineering से related कोई भी doubt है तो आप हमें DM कर सकते हैं अब आपको उसकन से प्रवाड कराएंगे